स्वागत है आप सभी का इंडिया न्यूज डिजिटल पर आपके साथ मैं अंजुली मुदकर एक बार फिर से माहाठग यानि की सुकेश चंदर शेखर ने लेटर बम फोड़ा है हम सब जानते हैं कि 200 करोड रुपए के मनी लॉंडरिंग केस में सुकेश चंदर शेखर इस वक्त दिली की जेल में बंध है सजा काट रहा है कब बहार आएगा अभी कुछ नहीं का जा सकता चुकि आरोप उस पर जो लगे हैं वो इस तरह के हैं कि अभी जल्दी से राहत कोई नहीं मिलने वाली है सुकेश चंदर शेखर को लेटर बम का शब्द का इस्तमाल मैंने इसलिए किया चुकि जेल के बीतर रहते रहते देखें कई बार लेटर्स कुछ इस तरह के होते हैं जो कि पूरी तरह से खलबली मचा देते हैं जो कि घोटाले का जिकर एक बार सुकेश चंदर शेखर की तरफ से किया गया था को ना सरफ भरोसा दिलाया गया है कि वो बहुत जल्द जेल की सलाखूं से बाहर आएगा बलकि यह भी बताया गया है कि उसके प्यार में वो किस छध तक पागल है बेकरार है उससे मिलने के लिए जैकलिन से मिलने के लिए इस लेटर में सुकेश चंदर शेकर ने का है कि कल से नवरात्रे की शुरुवात हो रही है और पहली बार ऐसा होगा कि वो जैकलिन के लिए पूरे नौ दिन तक उपवास रखने वाला है शायद ही आपने इस तरह का प्यार पहले कभी सुना होगा इतनी दिवानगी किसी के लिए सुनी होगी कि जेल में रहते हुए भी इससे पहले कभी सुकेश चंदर शेकर ने वरत नहीं रखा है इस बात को खुद उसने माना इस चिठी में और कहा है कि पहली बार ऐसा होगा जब मैं जैकलिन तुम्हारे लिए वरत रखने जा रहा हूँ हालांकि जैकलिन फरनांडस के अगर बात करें तो देखी कभी भी खुलकर जैकलिन फरनांडस की तरफ से सुकेश चंदर शेकर के साथ रिष्टों की बात कबूली नहीं गई है हमेशा इस बात से जैकलिन इंकार करती रखी है लेकिन इस लेटर से जरू सुकेश चंदर शेकर की तरफ से ये बताने की कोशिश की गई है कि सुकेश चंदर शेखर के मन में जैकलीन फरनांड़स के लिए कितना प्यार है और ये प्यार जब इस पूरे मामले का खिलासा हुआ था उस वक्ट भी देखने को मिला था कैसे कुछ ही मैनों की दोश्ती में कुछ बहुत करीबी पिचर्स भी दोनों की सामने आई थी और कैसे लाखों की बिल्ली, लाखों के घोडे, डाइमंड के जूलरी के अलावा ब्रैंडिड कपड़े, ब्रैंडिड वाच, डूलरी, सब कुछ शुदी आ गया था सुकेश चंदरशेखर की तरफ से जैकलीन फर्णांडेस को इस चिठी के अंत में, बाकाइदा दो पन्नों की ये चिठी है और इस चिठी के अंत में एक तरह से बॉर्णिंग बिदी गई ये सुकेश चंदरशेखर की तरफ से हलांकि जो अभी फिलाल बहुत मुश्किल है लेकिन क्या जैकलीन इस सीज को एकसेप्ट करती है कि सुकेश चंदरशेखर के साथ उसके इतने करीबी रिष्टे थे